हेलो डियर लर्नर्स, तो आज हमारा ही tense का अगला टॉपिक रहेगा Present Perfect. ठीक है, present perfect tense. Present perfect tense की पहचान क्या होगी कि इसमें जो भी दिया हुआ कार्य होगा वो क्या होता है, कंप्लीट होता है। अगर कार्य कंप्लीट है, कंप्लीट माने पूर्ण है, खत्म हो गया, पूरा हो गया है, तथा वाक्य के अंत में क्या आ जाए, है, हैं, हो और हूँ, ये चार अक्षर आ जाए, है, हैं, हो, हूँ, तो ये हो जाएगा Present Perfect. ठीक, कार्य के जगह पे कभी-कभी समय के पूर्ण होने का भी बोध होता है। कार्य खत्म हो, कंप्लीट हो, तभी Present Perfect में हो जाएगा वो। समय कंप्लीट होगा तभी वो किस में आ जाएगा, Present Perfect में। लेकिन वाक्य के अंत में है, हैं, हो और हूं आना चाहिए, तभी वो Present Perfect होगा। ठीक है, तो अब इसको बनाएंगे कैसे? बनाने के लिए हैज, have के बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है। काम कंप्लीट है या नहीं, इसको दर्शाने के लिए वर्ब का कौन सा रूप लिखते हैं हम, थर्ड फॉर्म। Have किसके साथ लगता है, आई तथा प्लूरल के साथ, आई और बहुवचन के साथ हैज, have, और एक वचन के साथ यानी कि सिंगुलर के साथ हैज लग जाता है। ये हो गया हमारा रूल। सब्जेक्ट हो गया, वर्ब हो गया, ऑब्जेक्ट और अदर वर्ड लास्ट में। ठीक, जैसे अब ध्यान से देखिएगा, मैंने अपना पाठ याद कर लिया है, मैंने अपना पाठ याद कर लिया है। ठीक, पाठ याद कर लिया, काम खत्म हो गया, लास्ट में है आ गया, Present Perfect हो गया। मैंने का क्या होगा, आई, आई के साथ क्या लगता है, हैव। फिर वर्ब, वर्ब कहाँ रहता है, वर्ब हमेशा लास्ट में आएगा। लास्ट में क्या लिखा है, याद करना। याद करना का अंग्रेजी होता है लर्न, थर्ड फॉर्म लर्न। अपना पाठ, तो आई के साथ अपना की अंग्रेजी माई, पाठ का अंग्रेजी हो गया लेसन। सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट खत्म। दूसरा, वह पाँच वर्ष दिल्ली में रहा है। ठीक है, तो अगर ध्यान से देखें इस वाक्य में तो वह पाँच वर्ष दिल्ली में रहा है। अब रहता है या नहीं रहता है ये इसका क्लियर नहीं है। ठीक है, लेकिन पाँच वर्ष हमारा उसके रहने के कितने वर्ष कंप्लीट हो गए, पाँच वर्ष। तो यहाँ पे क्या कंप्लीट हो रहा है, टाइम। यहाँ पे टाइम के कंप्लीशन को शो कर रहा है, समय पूर्ण हो रहा है। इस वाक्य में क्या पूर्ण हो रहा है, समय पूर्ण हो रहा है। ठीक है, टाइम। और फर्स्ट वाले वाक्य में क्या था, इसमें जो एक्शन था याद करना वो पूर्ण हो रहा था। ठीक, तो वह का क्या हो जाएगा, ही। ही के साथ क्या लग जाता है, हैज। रहना, लिव, थर्ड फॉर्म लिव्ड। कहाँ, इन दिल्ली। कितने साल, पाँच, पाँच साल, तो फॉर फाइव ईयर्स। ठीक, तो ये समय वाला था। तो हमने क्या कहा, कार्य और समय दोनों में से कोई भी कंप्लीट होगा। ठीक है, तो उसके लिए हम क्या लगा देंगे, Present Perfect, अगर लास्ट में है, हैं, हो, हूँ आएगा तो। उसने अपने भाई को नहीं पीटा है। अब इसमें से नहीं हटा करके अगर हम देखेंगे, ठीक है, तो उसने अपने भाई को पीटा है, मतलब क्या हो गया कि पीट दिया, गलती किया। जैसे छोटे भाई बहन को सब लोग कूट देते हैं ना, अरे पढ़ने जाओगे सर जी या मैम जो भी होंगे तुमसे पूछेंगे, तुमको आएगा तो बच जाओगे, नहीं आएगा तो वहाँ कुटा जाओगे या पीट दिए जाओगे, पनिशमेंट मिलता ही है। और तुम क्या करोगे, वहाँ पर तो गुस्सा उतार नहीं सकते, तुम घर आओगे <laughs> और घर अपने छोटे भाई बहन को कूट दोगे। ठीक है, तो सभी न, कहीं ना कहीं अपना फ्रस्ट्रेशन या गुस्सा जो भी है वो एक दूसरे पे कहीं ना कहीं अपने से कमज़ोर पर ही निकालते हैं। तो उसने अपने भाई को नहीं पीटा, तो उसने का क्या हो जाएगा, ही। ही के साथ क्या लगेगा, हैज़। ठीक है, नहीं आ गया, नॉट लगा दिए। पीटना, बीट में पीटना, और थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, बीटेन। अपना भाई, his brother. तुमने रामू के भाई को क्यों गाली दी है, दी है। ठीक, अब प्रश्नवाचक शब्द आ गया कि क्यों गाली दिया है उसको बताओ। तो प्रश्नवाचक शब्द आ गया तो प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी सबसे पहले क्यों का हो गया वाई। सब्जेक्ट कौन गाली दे रहा है तो तुमने। सब्जेक्ट क्या हो गया यू, यू प्लूरल होता है तो हैव को हम क्या कर देंगे, पहले कर देंगे why have you. गाली देना, अब्यूज मीन्स गाली देना, थर्ड फॉर्म हो गया अब्यूज्ड। रामू के भाई को तो रामू फिर अपास्ट्रॉफी एस के के लिए रामू का, रामू माने रामू, और इस का के की के लिए क्या लगाते हैं अपास्ट्रॉफी एस, सजीव में लगता है ये। भाई का क्या लिख देंगे ब्रदर, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क। तो इस तरीके से ठीक है हमको बनाना है। तो ध्यान ये रखना है कि सब्जेक्ट अगर एक वचन होगा तो वर्ब में हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे हैज और थर्ड फॉर्म। अगर आई और बहुवचन आता है तो क्या लगा देते हैं हैव तथा, ठीक है, वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। अभी एक दो एग्जाम्पल और बता दे रहे हैं। तो Present Perfect में क्या होता है, कार्य और समय दोनों कंप्लीट, अगर कंप्लीशन दोनों के अलग-अलग तरीके से, अगर कार्य कंप्लीट है तो भी Present Perfect, अगर लास्ट में है, है वगैरह आ गया तो, और समय कंप्लीट है तभी Present Perfect में। आगे एग्जाम्पल देखिए, नंबरिंग अपना क्रम से ही रहेगा वही जो भी हो। उन्होंने गर्मियों में मनाली जाने का निश्चय नहीं किया है। या आगे हम क्या लगा दे रहे हैं, ठीक है, क्या उन्होंने गर्मियों में मनाली जाने का निश्चय नहीं किया है, ठीक है। तो सब्जेक्ट कौन जा रहे हैं, कौन निश्चय किया, किन्होंने, तो उन्होंने। अब उन्होंने का अंग्रेजी होता है दे, हम जानते हैं दे बहुवचन है तो हैव को हम क्या कर लेंगे, पहले कर लेंगे have they, नहीं आ गया नॉट. वर्ब हमेशा लास्ट में रहता है, ठीक है। तो क्या है, निश्चय किया, नहीं को अगर हटा दिए तो उन्होंने निश्चय किया। निश्चय करना क्या होता है, डिसाइड, थर्ड फॉर्म डिसाइडेड। क्या डिसाइड किया, जाना, ना ने नहीं। तो किसी दूसरे वर्ब में, अगर वाक्य में दो वर्ब हैं और दूसरे वर्ब में क्या आ जाए, ना ने नहीं, तो टू लगा करके वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिख देते हैं, उसको किस में बदल देते हैं, इन्फिनेटिव में, ठीक है। जाना, टू गो, कहाँ जा रहे हैं, तो कहीं जाने के लिए टू लगा देते हैं। मनाली, पैसा नहीं रहा होगा वो, ठीक है, प्राइवेट टीचर रहे होंगे, ठीक है, और वो भी छोटे मोटे स्कूल में हम लोग जैसे हैं तो यही हाल है। मनाली क्या है, गर्मी में कहीं नहीं जा पा रहे हैं, घर स्कूल यही सब चलता है। गर्मियों में इन समर, ठीक, लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगा दीजिए। प्राइवेट टीचर का दुख प्राइवेट टीचर वाले समझेंगे, ठीक है। आगे देखिए, उन उस विद्यार्थी ने अपना गृह कार्य पूरा क्यों नहीं किया है। उस विद्यार्थी ने अपना गृह कार्य पूरा क्यों नहीं किया है। अब देखिए प्रश्नवाचक शब्द फिर बीच में आ गया। प्रश्नवाचक शब्द की अंग्रेजी सबसे पहले लिख लेंगे वाई। उस विद्यार्थी ने, कौन पूरा करेगा, वह विद्यार्थी। तो वह या उसकी अंग्रेजी होता है दैट, और दिस और दैट जो होता है वो हमेशा सिंगुलर होता है, ठीक है। तो विद्यार्थी का हो जाएगा स्टूडेंट। अब ये एक वचन है तो हम हैज को क्या कर देंगे, पहले लिख देंगे। नहीं आ गया, फिर सब्जेक्ट के बाद नॉट, पूरा करना कंप्लीट, थर्ड फॉर्म कंप्लीटेड। क्या चीज़, अपना होमवर्क। तो स्टूडेंट को हमेशा यहाँ पे सिंगुलर है तो इसको क्या मानेंगे, हिज। जिसका जेंडर स्पेसिफिक ना हो उसको हमेशा ही मान लेते हैं, ठीक है, ये ध्यान में रखिएगा। अपना होमवर्क तो हिज homework. अब ये हो गया ख़त्म। तो इस तरीके से हमें बनाना है। अगर सब्जेक्ट एक वचन में है, ठीक है, या बहुवचन में है, तो प्रश्नवाचक होने पे हैज़ और हैव को हम पहले कर देंगे। लेकिन अगर वाक्य में प्रश्नवाचक सब बीच में आता है तो सबसे पहले उसकी अंग्रेजी, डब्ल्यू एच की अंग्रेजी सबसे पहले लिखते हैं, फिर हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं सब्जेक्ट के हिसाब से। तो इस तरीके से बनाइएगा। अगर कोई डाउट है तो ठीक है।